डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपेटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आएं है एक स्टेट अफ दियार्थ डाइगनोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाई-टेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. उत्तरप्रदेश के हापड में, कोट के बाहर हिस्टी सीटर लाखन उफ अशोग भाटी की गोली मारकर हत्या कर दी गई. घटना में शामिल चार बदमासों ने अंधादून फाइरिंग भी की, जिससे एक कांस्टेबल भी खायल हो गया. कोट के बाहर हत्या की सूचना पाकर आईजी पुलिस प्रवीन कुमार भी मौके पर पहुँच गए. समाजवादी पार्टी ने इस घटना को आधार बनाते हुए योगी सरकार पर हमला साधा आये. सपा का कहना है कि यह घटना यूपीज सरकार की कानून ववस्था पर बड़ा सवाल है. दरसक लाखन को हर्याना से पेशी के लिए हापुल लाया गया थै. जैसे ही उसे वहाँ से नीचे उतार कर कोट की तरब ले जाया जा रहा था. पहले से घात लगा कर बैठे बदमाशों ने उस पर फायर जोग दिये. इस हत्या कंड के पीछे बदमाशों की आपसी रिंजिश्मताई जा रही है. लाखन के साथ आये हरियाना पुलिस के कॉंस्टेबल राजों के मुताबित करी 20 गोलियां वहाँ चलाई गई और सारा घटना करब सेकंडों मही हो गया. गोली बारी में कॉंस्टेबल ओम परकाश भी खायल हुआ है. देखिये वहाँ का नजारा. बारी में कॉंस्टेबल ओम परकाश भी खायल हुआ है. इस खबर में फिलाल इतना है. आप देखते हैं फस्टबाइट टीवी. नमस्कार. स्ट्बरभ टीवीर हो गया्री में कॉंस्टेबल – मॉ्ह उले कि वहाँ कई बार अगम क्ई भी में औार्या. झाल झाल